आज के वीडियो में हम देखेंगे स्ट्रिंग के रिवीजन क्वेश्चंस। स्ट्रिंग को कैसे डिक्लेयर किया जाता है, इनिशियलाइज किया जाता है, इनपुट कैसे लिया जाता है, आउटपुट स्ट्रिंग को प्रिंट कैसे किया जाता है, स्ट्रिंग के बिल्ट इन फंक्शंस, उनको without using built in functions हम उनको कैसे अचीव कर सकते हैं, उन टास्क को कैसे अचीव कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें हम देख चुके हैं। अब आज के वीडियो में हम कुछ रिविजन क्वेश्चंस देखेंगे जिनसे फिर से आपके वो जो कंसेप्ट हैं वो क्या हो जाएंगे, रिवाइज हो जाएंगे। ओके, तो अब देखो सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो ये है। यहाँ पे हमने क्या किया है, एक स्ट्रिंग को डिक्लेयर किया है और उसको इनिशियलाइज कर दिया है सी ए टी कैट से, ठीक है। तो क्या ये जो स्टेटमेंट है, डिक्लेरेशन है, वो सही है क्या? तो देखो अब यहाँ पे हमने स्ट्रिंग की जो साइज है वो क्या बताई है, थ्री बताई है, ठीक है। मतलब हम क्या बोलना चाह रहे हैं कि हमें थ्री कैरेक्टर्स के लिए हम क्या कर रहे हैं, एक स्ट्रिंग को डिक्लेयर कर रहे हैं और उसके अंदर तो तीन कैरेक्टर्स के लिए हम स्ट्रिंग डिक्लेयर करेंगे तो उसको ऑब्वियसली क्या मिलेंगे, क्योंकि कैरेक्टर की साइज क्या होती है, वन बाइट होती है, तो ऑब्वियसली उसको कितनी बाइट्स मिलेंगी, टोटल थ्री बाइट्स मिलेंगी, ठीक है। तो ये है जीरोथ लोकेशन, ये है फर्स्ट लोकेशन और ये है हमारी सेकंड लोकेशन। ओके, अब उसके अंदर हम इनिशियलाइज क्या कर रहे हैं, कैट, सी ए टी, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि स्ट्रिंग के लास्ट में क्या अपेंड किया जाता है, जब हम इस तरह से स्ट्रिंग को क्या करते हैं, इनिशियलाइज करते हैं, या चाहे हम यूजर से भी स्ट्रिंग लेते हैं तो उसके लास्ट में क्या अपेंड किया जाता है, नल टर्मिनेटिंग कैरेक्टर को क्या किया जाता है, अपेंड किया जाता है। लेकिन यहाँ पर क्योंकि हमने यहाँ पे सी ए टी फिल कर दिया है तो यहाँ पे नल टर्मिनेटिंग कैरेक्टर के लिए कोई स्पेस है ही नहीं, इसीलिए ये जो स्टेटमेंट है यहाँ पे क्या आ जाएगी, आपको एरर मिल जाएगी। ओके, लेकिन यही अगर आप साइज को बढ़ा देते हो, फोर फाइव सिक्स कुछ भी बढ़ा देते हो आप, तो आपको एरर नहीं मिलने वाली है। ओके, इसके बाद में ये सारे कंसेप्ट्स मैं प्रीवियस वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। ओके, इसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। यहाँ पर हमने अगेन एक स्ट्रिंग डिक्लेयर की है, यहाँ पे हमने साइज नहीं बताई है क्योंकि हम डायरेक्टली यहाँ पे क्या कर रहे हैं, इनिशियलाइज कर रहे हैं। हम साइज बता दें तो भी प्रॉब्लम नहीं है, अगर हम साइज नहीं बता रहे हैं तो इसके अकॉर्डिंग इसको जितने भी हम यहाँ पे कंटेंट्स दे रहे हैं, जितने भी हम एलिमेंट्स दे रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग इसको क्या हो जाएगी, मेमोरी एलोकेट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने टोटल कितनी बाइट्स, कितने कैरेक्टर्स बताए हैं, one two three four and five, ठीक है। तो इसको इसी के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगी, मेमोरी एलोकेट हो जाएगी, लेकिन कितनी होगी वो देखना। अब सबसे पहला क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा होगा कि यहाँ पे हमने नंबर्स दिए हैं, जबकि स्ट्रिंग तो क्या होती है, सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स होती है, लेकिन हमने यहाँ पे नंबर्स दिए तो क्या एरर आ जाएगी, तो एरर नहीं आएगी। क्यों एरर नहीं आएगी? क्योंकि आपको पता है कैरेक्टर्स भी मेमोरी में स्टोर किस फॉर्म में होते हैं, उनकी अस्काई वैल्यूज के फॉर्म में, उनकी अस्काई वैल्यूज स्टोर होती है मेमोरी में, ठीक है। अगर हम सी ए टी दे रहे हैं, सी दे रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि as it is C store होने वाला है, उसकी अस्काई वैल्यू स्टोर होने वाली है। तो यहाँ पर अगर हम नंबर्स दे रहे हैं तो यहाँ पे ये अज्यूम किया जाएगा कि हम कैरेक्टर्स की डायरेक्टली अस्काई वैल्यू दे रहे हैं, ठीक है। तो सिक्सटी फाइव किसकी अस्काई वैल्यू होती है, कैपिटल ए की अस्काई वैल्यू क्या होती है, सिक्सटी फाइव होती है। सिक्सटी सेवन किसकी होती है, सी की होती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या दिया है, सी दिया है। लेकिन अब आपको क्या लगेगा कि यहाँ पे हो जाएगा फिर जीरो, फिर डी और ये नल टर्मिनेटिंग कैरेक्टर है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि जीरो किसकी अस्काई वैल्यू होती है, नल कैरेक्टर की क्या होती है, अस्काई वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो होती है। तो यहाँ पर ऐसा माना जाएगा कि ज़ीरो दिया है, इसका मतलब हम स्ट्रिंग को क्या कर रहे हैं, टर्मिनेट कर रहे हैं, ठीक है। तो हमारी स्ट्रिंग को कुछ इस तरह से पहले यहाँ पे क्या स्टोर होगा 65, देन क्या स्टोर होगा 67, और फिर ये क्या है ज़ीरो, मतलब ये क्या है नल टर्मिनेटिंग कैरेक्टर है, ठीक है। होगा स्टोर ज़ीरो ही, लेकिन क्योंकि इसको ट्रीट नल कैरेक्टर की तरह किया जाएगा, ओके। अब अगर आप स्ट्रिंग को प्रिंट करवाते हो तो आउटपुट में ओनली ए सी आएगा, ये जीरो डी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि स्ट्रिंग यहीं पे क्या हो चुकी है, टर्मिनेट हो चुकी है, ओके। इसके बाद में आता है एक और चीज़, लेकिन यहाँ पर हम कुछ बड़े नंबर्स दे देते हैं, जैसे 190 दे दिया, 192 दे दिया, तो उस केस में क्या आ जाएगी, एरर आ जाएगी। क्यों एरर आ जाएगी? क्योंकि कैरेक्टर, क्योंकि उसको कितनी बाइट मिली है, वन बाइट मिली है। ये जो नंबर्स हैं ये क्या है, उस रेंज से बाहर हैं। ये नंबर्स क्या है, उस रेंज से बाहर हैं, ओके। तो यहाँ पर क्या आ जाएगी, एरर आ जाएगी, ओके। इसके बाद में मे बी एरर ना आए तो अनएक्सपेक्टेड आउटपुट आएगा, ठीक है। इसके बाद में अगर हम यहाँ पे ये नंबर्स को क्या देते हैं, कुछ इस तरह से देते हैं, सिंगल कोट्स में दिया वन, देन दिया हमने सिंगल कोट्स में टू, तो उस केस में ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे वन को अस्काई वैल्यू की तरह ट्रीट किया जाएगा। क्यों? क्योंकि ये सिंगल कोट्स में है तो उनको एज ए कैरेक्टर ही क्या किया जाएगा, ट्रीट किया जाएगा। यही जीरो को भी हमने सिंगल कोट में दिया होता तो फिर इसको नल टर्मिनेटिंग कैरेक्टर की तरह ना ट्रीट करके उसको कैसे ट्रीट किया जाता, zero as a character treat किया जाता। तो आपको ये जो भी चीज़ें मैं बता रही हूँ, प्लीज़ आप उनको क्या कीजिए, इस तरह से स्ट्रिंग को डिक्लेयर करके इनिशियलाइज कीजिए और फिर पुट एस की हेल्प से आप क्या कीजिए, इसको प्रिंट कीजिए, तो आपको आउटपुट पता चल जाएगा कि किस केस में क्या आउटपुट आ रहा है, ठीक है। अगर आपको प्रोग्रामिंग सीखनी है तो ऐसा नहीं कि सिर्फ बुकिश डेफिनेशन देखिए, फंक्शंस देखिए, उनके डेफिनेशंस देखिए और कर लिया, नहीं, आपको अलग अलग प्रैक्टिसेस करोगे तो ही आपका इंटरेस्ट डेवलप होगा। इंटरेस्ट डेवलप होगा तो अपने आप आपको प्रोग्रामिंग ईजी लगने वाली, कुछ भी रटना नहीं पड़ेगा, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पे हमने एक इंटीजर डिक्लेयर किया है, यहाँ पे हमने क्या लिखा है, S T R L E N. अब जैसा कि आपको पता ही है स्ट्रिंग लेंथ फंक्शन किसके लिए यूज होता है, स्ट्रिंग की लेंथ कैलकुलेट करने के लिए यूज होता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम डायरेक्टली स्ट्रिंग दे रहे हैं, उसको पहले डिक्लेयर करके इनिशियलाइज करके फिर हम नहीं दे रहे हैं। यहाँ पे डायरेक्टली हमने क्या दी है, ये स्ट्रिंग दी है वन टू थ्री जीरो फोर। तो यहाँ पे इसको एज अ नंबर नहीं ट्रीट किया जाएगा। कैसे ट्रीट किया जाएगा, इसको हर एक को क्या किया जाएगा, एज ए कैरेक्टर ट्रीट किया जाएगा। ये हमारा first character, second, third, fourth and fifth. जैसे हमने ये कैट दिया था तो सी एक कैरेक्टर, ए दूसरा कैरेक्टर एंड टी दूसरा कैरेक्टर, ठीक है। तो इनको एज अ नंबर नहीं, इनको एज अ कैरेक्टर ट्रीट किया जाएगा। देखो सी किस में कन्वर्ट हो गया था, इस सी में हो गया था, ये ए किस में कन्वर्ट हो गया था, इस ए में, और ये टी इस टी में कन्वर्ट हो गया था। मतलब ये सी कैरेक्टर दूसरा, ये तीसरा कैरेक्टर। उसी तरह से इस वन को एज दिस कैरेक्टर, मतलब ये वन को एज ए कैरेक्टर ट्रीट किया जाएगा, फिर इस टू को ये नेक्स्ट कैरेक्टर की तरह ट्रीट किया जाएगा। तो हमारी जीरोथ लोकेशन पे आएगा वन, फर्स्ट लोकेशन पे स्टोर होगा टू, थर्ड लोकेशन पे स्टोर होगा थ्री। अब आपको क्या लगेगा कि ये क्योंकि जीरो आ गया है मतलब स्ट्रिंग टर्मिनेट हो रही है, लेकिन ऐसा नहीं होगा। क्यों? क्योंकि मैं क्या बता रही हूँ आपको कि वन को एज अ कैरेक्टर ट्रीट किया जाएगा, तो ऑब्वियसली जीरो को भी एज अ कैरेक्टर ट्रीट किया जाएगा, एज अ नंबर ट्रीट नहीं किया जाएगा। तो हमारी स्ट्रिंग में ये जीरो भी स्टोर होगा, ये फोर भी स्टोर होगा, उसके बाद में क्या अपेंड कर दिया जाएगा, नल कैरेक्टर को अपेंड कर दिया जाएगा। तो कुल मिला के इसको जो मेमोरी है वो कुछ इस तरह से मिलने वाली है, ठीक है। ये जीरोथ लोकेशन पे वन, फर्स्ट लोकेशन पे क्या आया two, then three, then four, sorry zero, then four, और उसके बाद क्या आ जाएगा, टर्मिनेटिंग कैरेक्टर आ जाएगा। तो इस तरह से ये स्ट्रिंग क्या होगी, स्टोर होगी। ये है हमारा फोर्थ क्वेश्चन जिसमें हमने यहाँ पे स्ट्रिंग को डिक्लेयर किया है, ठीक है। जैसे हम नॉर्मली क्या करते हैं, कोई सा इंटीजर डिक्लेयर कर देते हैं, ओके, और उसके बाद में अगर हमें लगा कि हमें आई को इनिशियलाइज करना है किससे, ट्वेंटी से, तो यहाँ पर तो कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, लेकिन strings के केस में ऐसा नहीं है। अगर हमने यहाँ पे क्या दिया है, यहाँ पे एक स्ट्रिंग को डिक्लेयर किया है, ऑब्वियसली इसको ट्वेंटी बाइट्स मिलने वाली हैं, उसके बाद में हमने क्या लिखा है, S is equals to hello, तो यहाँ पर क्या आ जाएगी, एरर आ जाएगी। आप देख लीजिएगा यहाँ पे क्या आ जाएगी, एरर आ जाएगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, या तो आप स्ट्रिंग को डिक्लेयर करते से उसको क्या कर दो, इनिशियलाइज कर दो, या तो फिर अगर आपने डिक्लेयर किया है तो उसके बाद में किसी इनपुट फंक्शन या तो scanf का यूज करके या गेटस का यूज करके आप क्या करो, उसकी वैल्यू यूजर से पूछो, ठीक है। लेकिन इस तरह से आप डिक्लेयर करने के बाद उसको असाइन, उसकी वैल्यू को इस तरह से असाइन नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो या तो आप क्या करो, तो देखो अगर हम इसको क्या कर देते हैं, कैंसिल कर देते हैं, ठीक है। हमने ये डिक्लेयर की है स्ट्रिंग एस नाम से, तो या तो आप क्या करो कि आप यूजर से इनपुट लो। अब यूजर से इनपुट लेने के कितने तरीके होते हैं, या तो हम scanf की हेल्प से ले सकते हैं, या गेटस की हेल्प से ले सकते हैं, या एफ गेटस की हेल्प ले सकते हेल्प से ले सकते हैं। उसके लिए भी एक सेपरेट वीडियो है, वो पूरा आप देख सकते हो, ठीक है। टोटल फोर मेथड्स मैंने आपको बताया किस तरह से हम यूजर से ले सकते हैं। अगर सपोज हमने यहाँ पे क्या लिखा है, scanf लिखा है, क्या लिखा है, scanf लिखा है, परसेंट एस लिखा है, और उसके बाद में हमने क्या लिखा है, एम परसेंट एस लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिंपली एस भी लिखोगे तो आपका काम चल जाएगा। ये भी मैंने प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन किया था, ठीक है। क्यों? क्योंकि स्ट्रिंग क्या है, स्ट्रिंग पॉइंटर है, ठीक है। ये जीरो लोकेशन को पॉइंट कर रहा है, मतलब ये ऑलरेडी क्या कर रहा है, उस एड्रेस को पॉइंट कर रहा है, तो यहाँ पे आपको एड्रेस ऑफ ऑपरेटर लगाने की जरूरत नहीं है, ओके। तो अगर आप कुछ इस तरह से कर रहे हो, अब ऑब्वियसली scanf स्टेटमेंट है, मतलब वेट किया जाएगा यूजर से इनपुट का, ठीक है। तो यूजर ने सपोज कीबोर्ड से टाइप किया है हेलो वर्ल्ड, मतलब यूजर क्या देना चाहता है, हेलो वर्ल्ड एंटर करना चाहता है, किसके अंदर, इस स्ट्रिंग एस के अंदर स्टोर करना चाहता है, ठीक है। तो अब आपको क्या लगेगा, भाई हेलो वर्ल्ड स्टोर हो गया। अब आप प्रिंटफ की हेल्प से या किसी भी और आउटपुट स्टेटमेंट, आउटपुट फंक्शन की हेल्प से, चाहे पुटस की हेल्प से आप इसको प्रिंट कीजिए, तो आउटपुट में ओनली क्या आएगा, हेलो आएगा, वर्ल्ड नहीं आएगा। क्योंकि ये भी मैंने आपको बताया था कि scanf ओनली स्पेस तक, किसी भी न्यू लाइन कैरेक्टर या स्पेस तक क्या करता है, वाइट स्पेस कैरेक्टर तक क्या करता है, इनपुट लेता है, उसके बाद इनपुट scanf नहीं एक्सेप्ट करता है, ठीक है। तो आपको लगेगा कि वर्ल्ड भी स्कैन हुआ है लेकिन वो नहीं होगा, ठीक है। तो उसके लिए बेटर तरीका क्या है कि आप गेट एस का यूज़ करो। गेट एस के क्या ड्रॉबैक्स हैं ये भी मैंने आपको अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया था, ठीक है। तो आप गेट एस की हेल्प से आप क्या कर सकते हो, इनपुट ले सकते हो। लेकिन आपको यूजर से इनपुट नहीं लेना है, आपको क्या करना है कि नहीं, आपको कंपाइल टाइम ही उसमें हेलो क्या करना है, स्टोर करना है। तो दूसरा तरीका क्या है, आप S T R C P Y string copy function का आप क्या करो, यूज़ करो। तो अगर आपको यही टास्क अचीव करना है without taking input from user, तो आप क्या यूज़ कर सकते हो, S T R C P Y, S T R C P Y. आपको क्या करना है, स्ट्रिंग को कॉपी करना है और कौन सी स्ट्रिंग के अंदर, देखो एस के अंदर आपको कॉपी करना है हेलो को। तो आप क्या लिखोगे, कुछ इस तरह से लिखोगे तो क्या हो जाएगा, एस के अंदर हेलो कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो आपका ये वाला जो टास्क है इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हो, अचीव कर सकते हो, ओके। अब आता है आपका next function, next sorry statement, next question, ठीक है। तो अब इसमें हमने क्या किया है, S T R C M P string comparison function का हमने क्या किया है, यूज किया है, ओके। यहाँ पर एस वन में हमने क्या दिया है, हेलो। यहाँ पे मैं उसको डिक्लेयर करना भूल गई हूँ, अब आपको पता ही होगा, आप इतनी बेसिक चीज़ तो यहाँ पे आपको क्या लिखना है, सी एच ए आर और लगा देना है और ये ब्रैकेट्स लगा देना है, ठीक है। तो स्ट्रिंग एस वन हमने कुल मिला के डिक्लेयर किया, आप इन बेसिक चीज़ों पे अभी मत जाओ, ठीक है। हमने एस वन डिक्लेयर किए हैं और उसको इनिशियलाइज कर दिया है हेलो से, एच ई डबल एल ओ, ठीक है। अब ऑब्वियसली यहाँ पे क्या आएगा, नल कैरेक्टर आएगा। इसके बाद में हमने एस टू ली है और उसको इनिशियलाइज कर दिया एच ई और कैपिटल एल एल ओ से, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों को कंपेयर कर रहे हैं, इन दोनों को हम कंपेयर कर रहे हैं तो आउटपुट क्या आएगा। तो देखो जैसा कि मैंने बताया था कि कैरेक्टर बाय कैरेक्टर कंपैरिजन होता है जब तक कोई अनमैच्ड कैरेक्टर नहीं मिल जाता है, ठीक है। तो एच को एस से कंपेयर किया, दोनों की अस्काई वैल्यू इक्वल है, सेम है। ई और ई की अस्काई वैल्यू भी इक्वल है। अब यहाँ पे स्मॉल एल की अस्काई वैल्यू और कैपिटल एल की अस्काई वैल्यू दोनों क्या है, डिफरेंट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मिल गए हैं, अनमैच्ड कैरेक्टर्स मिल गए हैं। कौन सी लोकेशन पे, zero one two second location पे अनमैच्ड कैरेक्टर्स मिल गए हैं, ठीक है। अब देखो स्मॉल एल की जो अस्काई वैल्यू होती है वो बड़ी होती है कैपिटल एल की अस्काई वैल्यू से, ठीक है। तो अगर आप बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू को क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट करोगे, बड़े में से छोटे को सब्ट्रैक्ट करोगे तो उस केस में रिजल्ट पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव आएगा, ऑब्वियसली नेगेटिव आएगा, नेगेटिव ही आएगा, ठीक है। तो बड़ी में से छोटी वैल्यू को सब्ट्रैक्ट करोगे तो रिजल्ट क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो पॉजिटिव आएगा तो उस केस में ये क्या करेगा, स्ट्रिंग कंपैरिजन फंक्शन कोई पॉजिटिव नंबर देगा। मोस्ट ऑफ द केसेस में वो क्या रिटर्न करता है, प्लस वन रिटर्न करता है, ठीक है, अगर पॉजिटिव रिजल्ट आता है तो। नेगेटिव, अगर यहाँ पर कैपिटल एल होता तो इसकी वैल्यू छोटी और यहाँ पर होता है स्मॉल एल, तो उस केस में नेगेटिव मतलब माइनस वन क्या आता है रिजल्ट। ये दोनों ही strings बिल्कुल इक्वल होती, बिल्कुल एक जैसी आइडेंटिकल होती, तो उस केस में रिजल्ट क्या आता, जीरो आता। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एक और इस पर बेस्ड क्वेश्चन है कि अगर आपकी फर्स्ट स्ट्रिंग होती हेलो और सेकंड स्ट्रिंग होती हेलो वन, क्या होती हेलो वन, तो उस केस में देखो ये कैरेक्टर्स यहाँ तक तो दोनों ही क्या है strings इक्वल हैं, लेकिन यहाँ पर क्या मिल गया है, ये वन मिल गया है, तो इस केस में मतलब ये स्ट्रिंग बड़ी है इस वाली स्ट्रिंग से, तो यहाँ पर एक तरह से आप बोल सकते हो कि लेंथ के अकॉर्डिंग कंपैरिजन हो रहा है। नॉर्मली लेंथ के अकॉर्डिंग नहीं होता है, कैरेक्टर बाय कैरेक्टर कंपैरिजन होता है, लेकिन यहाँ पे क्योंकि अब ये स्ट्रिंग बड़ी है तो उस केस में देखो ये छोटी मतलब लेस और ये बड़ी, इसका मतलब रिजल्ट क्या आएगा आपका नेगेटिव आएगा। ये इंडिकेट करता है कि आपकी एस टू जो है वो एस वन से क्या है, बड़ी है। ये चीज़ें भी मैंने S T R C M P video में पूरी एक्सप्लेन की थी, ठीक है। तो एक तरह से आप ये बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे स्ट्रिंग टर्मिनेट हो गई तो ऑब्वियसली जीरो स्टोर्ड है, यहाँ पर कुछ और वैल्यू स्टोर्ड है, वन के करस्पॉन्डिंग जो अस्काई वैल्यू होती है वो स्टोर्ड है, तो अगर हम जीरो में से कुछ भी सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ऑब्वियसली रिजल्ट क्या आएगा, नेगेटिव ही आएगा। ओके, अब ये दो और इंपॉर्टेंट कोड्स हैं, यहाँ पे हमने लिखा है प्रिंटफ और यहाँ पे हमने लिखा है फाइव प्लस और फिर यहाँ पे दिया है हमने हेलो वर्ल्ड। देखो जब भी, भी मैं पोल क्रिएट करती हूँ इस टाइप के कोई भी क्वेश्चंस पूछती हूँ तो ऑलमोस्ट जो आंसर्स होते हैं कुछ नहीं समझ में आया तो एरर पे टिक कर देते हैं, मतलब एरर को आप सिलेक्ट कर देते हैं। लेकिन हर एक चीज़ जो आपने जो भी चीज़ पढ़ी है उसके अलावा आउट ऑफ द बॉक्स कुछ है, इसका मतलब वो ये नहीं है कि वो एरर ही है, आपको चीज़ों को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो स्टेटमेंट है आपको लगेगा कि भाई हम प्रिंटफ स्टेटमेंट ऐसा कुछ थोड़ी ना देते हैं, हम यहाँ पे इंटीजर तो कभी देते ही नहीं है, तो अब यहाँ पे आपको लगेगा एरर आ जाएगी, लेकिन एरर नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि देखो यहाँ पे हम नॉर्मली देखो जब भी हम लिखते हैं सबसे पहली बात तो आपको ये ध्यान देना है कि प्रिंटफ स्टेटमेंट अगर हमने दिया है, ठीक है, यहाँ पे हमने डायरेक्टली कोई सी भी स्ट्रिंग दी है, चाहे हमने यहाँ पे एस है, एस के अंदर क्या है ए बी सी है, ओके। अब यहाँ पे अगर हमने क्या दिया है डायरेक्टली एस दे दिया है। अब स्ट्रिंग के केस में हमें फॉर्मेट स्पेसिफायर देना जरूरी नहीं होता है प्रिंटफ में, ठीक है। तो हमने डायरेक्टली यहाँ पे क्या लिख दिया है, एस दिया है। तो इसका मतलब क्या है कि ये क्या है, स्ट्रिंग पॉइंटर है। स्ट्रिंग पॉइंटर किसको पॉइंट करता है, हमेशा जीरोथ लोकेशन को क्या करता है, पॉइंट करता है। तो ये स्ट्रिंग पॉइंटर किसको पॉइंट कर रहा है, ये सपोज हमारी स्ट्रिंग है ए बी सी, इसका एड्रेस सपोज हंड्रेड है, तो ये स्ट्रिंग पॉइंटर एस किसको पॉइंट कर रहा है, इसको पॉइंट कर रहा है। तो अगर हम यहाँ पे एस लिख रहे हैं मतलब हम क्या भेज रहे हैं, ये वाला एड्रेस भेज रहे हैं, ठीक है। तो ये किसको पॉइंट कर रहा है, कुल मिला के जीरोथ लोकेशन, मतलब हम जीरोथ लोकेशन का एड्रेस यहाँ से भेज रहे हैं, ओके। तो उसी तरह से यहाँ पे भी ये हेलो वर्ल्ड है, मतलब हम क्या कर रहे हैं, जीरोथ लोकेशन को भेज रहे हैं, ओके।
लेकिन अगर मैंने लिख दिया है फाइव प्लस हेलो वर्ल्ड, क्या लिख दिया है मैंने, five plus hello world, normally वैसे किसको पॉइंट कर रहा है, ये जीरोथ लोकेशन को पॉइंट कर रहा है, लेकिन यहाँ पे मैंने लिख दिया फाइव प्लस दिस। तो अगर सपोज इसका जो भी एड्रेस है, सपोज देखो इसका एड्रेस है हंड्रेड, अगर मैंने हंड्रेड प्लस टू कर दिया तो वन हंड्रेड टू हो जाएगा। अभी पॉइंटर्स के ऑपरेशन हम पढ़ेंगे, स्ट्रिंग के केस में ऐसा होगा, क्यों, क्योंकि स्ट्रिंग में हर एक कैरेक्टर को एक एक बाइट मिलती है, तो वन हंड्रेड प्लस टू कितना होगा, वन हंड्रेड टू होगा। इंटीजर्स के केस में ऐसा नहीं होता है, ओके। तो यहाँ पर अगर हमने लिखा है फाइव प्लस दिस, तो देखो ये है जीरोथ लोकेशन, तो जीरो प्लस फाइव कितना हो जाएगा, फाइव हो जाएगा। तो zero one two three four and five, क्या हो गया, zero one two three four and five. तो अब जो स्ट्रिंग प्रिंट होगी वो क्या होगी, मतलब हम क्या भेज रहे हैं, फिफ्थ लोकेशन का एड्रेस भेज रहे हैं, हम फिफ्थ लोकेशन को भेज रहे हैं, ओके। तो फिफ्थ लोकेशन से क्या होगी हमारी स्ट्रिंग प्रिंट। अगर हम जीरोथ को भेजते हैं तो जीरोथ लोकेशन से प्रिंट होती है, लेकिन अगर हम फिफ्थ लोकेशन को भेज रहे हैं तो फिफ्थ लोकेशन से हमारी स्ट्रिंग प्रिंट होगी और आउटपुट में क्या आने वाला है, वर्ल्ड आने वाला है। आप इसको रन करके जरूर देखिएगा, ओके। इसके बाद है ये हमारा लास्ट कोड, ओके। ये थ्री लाइंस का ये कोड है, ये तो मैंने बाद में एक्सप्लेन करने के लिए लिखी है। अब ये है हमारी एस वन, एस वन के अंदर क्या है, हेलो है, तो ये एस वन के अंदर क्या है, हेलो है, H E double L O, okay. इसकी आप साइज भी स्पेसिफाई कर दीजिए, इसकी सपोज हमने दी है ट्वेंटी, इसकी भी दी है सपोज ट्वेंटी, ओके। तो यहाँ पे क्या है, हेलो और नल टर्मिनेटिंग कैरेक्टर है, ओके। और इसके बाद में भी इसको मेमोरी तो इससे ज़्यादा ही मिली, क्यों, क्योंकि हमने यहाँ पे क्या बताया, हमें ट्वेंटी बाइट्स चाहिए, ओके। इसके बाद में एस टू है जिसके अंदर क्या है, वर्ल्ड है, तो एस टू के अंदर क्या है, वर्ल्ड है, W O R L N D, okay. इसके बाद में हमने यहाँ पे ये फंक्शन यूज़ किया है, एक ही स्टेटमेंट में दो फंक्शंस को हमने क्या किया है, यूज़ किया है। मैं ये नीचे का यहाँ से हटा देती हूँ तो आपको ये समझ में आ जाएगा। तो हमने यहाँ पे सबसे पहले क्या कॉल होगा, S T R C A T call होगा, ओके। तो S T R C A T call होगा, मतलब हम स्ट्रिंग को क्या करना चाह रहे हैं, कॉन्केटनेट करना चाह रहे हैं। कैसे, एस वन के अंदर हम क्या चाहते हैं, एस टू कॉन्केटनेट हो जाए। हमने स्ट्रिंग केट फंक्शन देखा ही था, तो एस वन के अंदर क्या कॉन्केटनेट हो जाएगा, मतलब एस वन के पीछे क्या अपेंड हो जाएगा, एस टू अपेंड हो जाएगा। तो एस वन के अब जो नए कंटेंट्स हैं वो क्या हो जाएंगे, देखो एस वन के पीछे क्या हो गया, हेलो वर्ल्ड आ गया। तो है, सॉरी, एस वन में ऑलरेडी हेलो है तो उसके पीछे क्या आ जाएगा, वर्ल्ड आ जाएगा। क्यों, क्योंकि एस वन में हम एस टू को क्या करना चाह रहे हैं, अपेंड करना चाह रहे हैं। तो एस टू के कंटेंट्स क्या हो जाएंगे, हेलो और वर्ल्ड हो जाएंगे, W O R L N D हो जाएंगे, फिर नल कैरेक्टर। तो ये अब क्या हो गए हैं, एस वन के कंटेंट्स। एस टू के कंटेंट्स अभी यही है, इनमें कोई चेंजेस नहीं होंगे, ओके, क्योंकि हमेशा जो चेंजेस होते हैं वो इस फर्स्ट वाली स्ट्रिंग में होते हैं, इसमें नहीं होते हैं, सोर्स में नहीं होते हैं, डेस्टिनेशन में होते हैं। कुछ एक्सट्रीम केसेस हैं जिसमें हो सकता है सोर्स में भी चेंजेस आ जाएं, ये भी मैं पहले बता चुकी हूँ, ओके। इसके बाद में तो देखो इसका रिजल्ट क्या आया, इस पूरी का रिजल्ट क्या आया है, इस एस वन के कंटेंट्स अब क्या हो चुके हैं, हेलो वर्ल्ड। तो इसका रिजल्ट क्या आया है, हेलो वर्ल्ड आया है। अब हम क्या बोल रहे हैं, S T R C P Y S two. हम एस टू में क्या कॉपी करना चाहते हैं, जो इसका रिजल्ट है, इसका रिजल्ट क्या है, हेलो वर्ल्ड। तो एस टू के अंदर अब क्या आ जाएगा, हेलो वर्ल्ड कॉपी हो जाएगा। कॉपी का मतलब क्या है, वो ओवरराइट हो जाएंगे उसके कंटेंट्स। तो पहले एस टू में वर्ल्ड था, अब एस टू में क्या आ जाएगा, हेलो वर्ल्ड आ जाएगा। ठीक है, तो एस टू में अब क्या आ गया, हेलो वर्ल्ड आ गया। एस वन में भी क्या है, हेलो वर्ल्ड ये। तो आप दोनों को प्रिंट करके देख सकते हैं।